साथियों, देश में घोटालों के अंदर अपने अपने प्रकार के घोटाले होते हैं। आप जब भी कभी नौकरी करने जाएं तो नौकरी की जो सबसे बड़ी खासियत होती है ना, वो क्या होती है? आप कोई भी कंपनी में नौकरी करें, कहीं भी सरकारी नौकरी करें, सरकारी नौकरी के अंदर कहते हैं कि केवल एक जो सबसे बड़ा सुकून होता है वो ये कि जब आप रिटायर्ड होते हैं तो रिटायर होने पर आपको सरकार पेंशन देती है और साथ में ढेर सारा पैसा देती है। ढेर सारा पैसा और पेंशन, ये दो सबसे बड़े वो आधार हैं जिसकी वजह से आपके घर वालों ने आपको लगातार इतनी रात को भी पढ़ने के लिए बिठा रखा है। वो आपको सरकारी नौकरी के लिए मोटिवेट ही इसलिए कर रहे हैं कि बेटा पढ़ो दबा करके, क्योंकि जब तुम बूढ़े हो जाओगे, हमारी एज में पहुंचोगे, तब तुम्हारे पास पेंशन होना जरूरी है और पैसा मिलना जरूरी है। आप पूछेंगे सर ये बात क्यों बता रहे हो? मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जो पेंशन का पैसा होता है ना, जो इकट्ठा होकर मिलता है, प्राइवेट नौकरी में भी वो मिलता है, और प्राइवेट नौकरी में मिलने वाले इसी पैसे को पीएफ फंड कहते हैं, प्रोविडेंट फंड के नाम से जानते हैं। आप पूछेंगे ये क्या होता है, अभी बताते हैं। हिंदी है इसकी भविष्य निधि। साथियों, जब आप नौकरी कर रहे होते हैं ना, तो आप अपनी नौकरी में से, अपनी तनख्वाह में से कुछ पैसा हर महीने कटवाते हैं। क्यों कटवाते हैं? इसलिए कि साहब जिस दिन मैं रिटायर होऊंगा, इसी पैसे को मुझे आप उस समय मेरी पेंशन के रूप में दे देना, ब्याज समेत मिलाकर के मेरे पैसे को आप लोग पीएफ फंड के रूप में दे देना। आप पूछेंगे अच्छा, क्या सभी लोग इस पैसे को कटवाते हैं? जी नहीं। वो सभी प्राइवेट कंपनी जो अपने यहां 20 से अधिक एम्प्लॉय रखती हैं, वो ईपीएफ के तहत यानी कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के तहत कर्मचारियों की सैलरी में से पैसा काटने के लिए अधिकृत हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को यह बात समझ में आ रही हो। अब ये जो employee provident fund organisation of India है, ये पैसे कैसे काटता है, मैं थोड़ा सा आपको वो बता देता हूं। मान लीजिए कि आपकी बेसिक सैलरी है एक्स रुपीस, अब एक्स हटाइए, मान लीजिए कि बीस हजार रुपए आपकी सैलरी है। महंगाई भत्ता डियरेंस अलाउंस, उसके ऊपर डियरेंस अलाउंस का 12% पीएफ अकाउंट में भेजा जाता है। तो बेसिक सैलरी प्लस डीए यानी महंगाई भत्ता, जितनी महंगाई चल रही है मान लीजिए 6% के आसपास, तो बेसिक सैलरी के ऊपर आपका डीए मिलाकर के जो पैसा है उसमें से 12% निकाल करके आपके प्रोविडेंट फंड के अंदर भेज दिया जाता है। प्रोविडेंट फंड में जो ये भेजा जाता है ना, इसमें से 3.6% पैसा, 3.67% पैसा तो आपके पीएफ अकाउंट में डाल दिया जाता है और बाकी बचा 8.33% जो धन है वो आपके पेंशन अकाउंट में भेज दिया जाता है, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के तहत भेज दिया जाता है। ठीक है साहब, ये जो पीएफ का पैसा है ये आपके रिटायरमेंट तक सरकार के पास सुरक्षित रहता है और सरकार इसमें अपनी तरफ से ब्याज देती रहती है, टैक्स में राहत देती रहती है। समटाइम्स जब सरकार खुश होती है तो अपनी तरफ से इसमें कुछ धन अपनी तरफ से भी डाल देती है।
इस तरह से देश के अंदर प्राइवेट कर्मचारी भी जो हैं वो अपने भविष्य को सुरक्षित रखते हुए पाए जाते हैं। और तो और आप एक कंपनी छोड़ के दूसरी कंपनी में जाते हैं तो आपका ये जो पीएफ अकाउंट है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर भी हो जाता है, क्योंकि देश के अंदर एक ही जगह पर यह अकाउंट मेंटेन होता है। आप यूं समझिए कि देश के अंदर ये जो ईपीएफओ है ये दुनिया के अंदर सोशल सिक्योरिटी के लिए बने हुए अकाउंट्स में सबसे बड़ा अकाउंट माना जाता है। यानी ये कहा जाता है कि इससे ज्यादा एम्प्लॉय शायद ही किसी देश के साथ जुड़े हुए हों। इस प्रकार से भारत के अंदर कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन काम करता है। ठीक है, आज हम क्यों पढ़ रहे हैं? हम इसलिए पढ़ रहे हैं, हाल ही में ईपीएफओ के अंदर 1000 करोड़ का स्कैम उजागर हुआ है। आप चिंता ना करें, आप में से कुछ लोग तो इस समय एकदम चिंता में आ गए होंगे, हैं 1000 करोड़ का, कुछ तो इस तरह की चिंता में आ जाएंगे कि मेरा पैसा जो मेरे पीएफ अकाउंट में डला हुआ है कहीं निकल तो नहीं गया है। तो ऐसी स्थिति में वो जो टेंशन आपके मन में आ रही है उसको फिलहाल के लिए तो निकाल दीजिए, क्योंकि सरकार उसकी व्यवस्थाएं कुछ ना कुछ कर लेगी। पहले यह समझिए कि यहां फ्रॉड हुआ क्या है। फ्रॉड का मतलब स्कैम हुआ कैसे है, मैं वो बताता हूं। आज आपके पीएफ अकाउंट में मान लीजिए कि आप एक कर्मचारी हैं और आपके अकाउंट से पैसा कट रहा है लगातार और पीएफ के रूप में ईपीएफओ के अंदर जमा होता जा रहा है। साथियों, प्राइवेट कर्मचारी चाहे वो कोई सी भी कंपनी के हो, वो इस प्रकार के पीएफ अकाउंट्स लेकर मैनेज करते हैं। ऐसे ही एक हवाई जहाज कंपनी हुआ करती थी जिसका नाम था जेट एयरवेज, नाम तो सुना होगा, जो 2019 में बंद हो गई। जेट एयरवेज के ऐसे ही बहुत सारे पायलट्स थे, बहुत सारे कर्मचारी थे, क्रू मेंबर्स थे, उन सबका भी पीएफ अकाउंट रहा होगा। उन सबकी भी तनख्वाहों में से इसी प्रकार से, क्योंकि पायलट की तनख्वाह बहुत अच्छी होती है तो उस बहुत अच्छी तनख्वाह में से लाख, मतलब लाखों में होती है, ऐसी स्थिति में उसका भी 12% कट कट के वहां जाता होगा। अब चूंकि कंपनी बंद हो गई 2019 में, तो आप में से जैसे बहुत से जिज्ञासु लोग, जैसे आप में से बहुत से लोगों को यह नहीं पता होता कि एक कंपनी छोड़ के दूसरी में जाते हैं तो पीएफ अकाउंट ट्रांसफर करने की आप एप्लीकेशन दें तो वो वहां से वहां शिफ्ट हो जाता है, कंपनी उस नंबर को लेकर के आपका पैसा डालना शुरू कर देती है। लेकिन बहुत से लोगों को इस बारे में अवेयरनेस नहीं होता, उन्हें लगता है कि मैं उस कंपनी में था तब तो मेरा पीएफ कटता था, पता नहीं इस कंपनी में कटेगा या नहीं। हर जगह कटेगा यदि वो कंपनी 20 से अधिक एम्प्लॉय रखती है तो, ठीक है। अच्छा, तो अब आपके मन में यह डर रहता है पता नहीं मेरा क्या होगा। ऐसे ही जेट एयरवेज जो कंपनी ही बंद हो गई, उसके पायलट्स में, क्रू मेंबर्स में तो ये ज्यादा बड़ी चिंता होगी कि पता नहीं हमारा क्या होगा, हमारा जो पैसा कट गया, इतना परसेंट पैसा कट गया। अब उदाहरण मानो कि अगर किसी पायलट की तनख्वाह 10 लाख रुपए है, सवा लाख रुपए महीने के हिसाब से उसके पैसे कटे हैं, सोचकर देखो कि उसने कितने साल नौकरी जेट एयरवेज में की होगी, तो बेचारे उसका ही 25-30 लाख रुपए तो पीएफ फंड में जमा हो गया होगा। अब पीएफ फंड में जमा है तो उसको चिंता किस बात की हुई कि यार मेरा जो पैसा है वो पीएफ फंड में जमा है, मैंने तो कंपनी बंद हो गई, मेरे को पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब आप जैसे कुछ लोग तो जानकार होते हैं, चीजें किसी से पूछ लेते हैं, लेकिन कई लोग अनजाने में ही रह जाते हैं। जैसे आजकल बहुत से कॉल ऐसे फ्रॉड आते हैं, आप सोचो आप लोग तो फिर भी ऐसे हैं जिनके पास में अपॉर्चुनिटीज का अभाव होगा, दो चार कॉल आते हैं, मेरे नंबर पता नहीं कहां से लोग कबाड़ लेते हैं और मुझे तरह तरह के ऑफर देते हैं। मतलब हद तो ये होती है कि मैं खैर क्या ही बोलूं आपको, है ना, और कोई नहीं बचा हुआ है इस फ्रॉड नेतागिरी से, सबको लपेट रखा है इन फ्रॉड कॉल वालों ने, है ना। कभी इस पर भी चर्चा करेंगे। तो एक तरह से आपकी चिंता लाजमी है। अब इसी चिंता का फायदा उठाया ईपीएफओ के एक कर्मचारी ने। उसने क्या किया, उसने जेट एयरवेज के कर्मचारियों को इस प्रकार के व्हाट्सएप मैसेजेस भेजे। क्या व्हाट्सएप मैसेजेस भेजे कि सर सुनिए, आपके अकाउंट का इतना पैसा था, आपका अकाउंट के पैसे का क्या करना है, आप एक काम करिए, आप मुझे कोई अकाउंट नंबर दे दीजिए, या तो वहां पर पैसा ट्रांसफर कर देंगे। अब ऑब्वियस सी बात है, ईपीएफओ का कोई कर्मचारी है और ईपीएफओ का कोई कर्मचारी है तो ऐसी स्थिति में उसे अपने पैसे, उस माफ, ईपीएफओ का कोई कर्मचारी तो उसके पास जानकारी तो पूरी है, और जेट एयरवेज के कर्मचारी को लालच है कि मेरा पैसा मिल जाए, दोनों की तरफ बन गई ना। जब भी लालच आता है, क्राइम की पहली सीढ़ी आप चढ़ चुके होते हैं। जब भी लालच आता है, मतलब आप ये देखिए कि किसी किसी को कई बार ये अनुभव होता है कि वो तो इस दुनिया में इतना भाग्यशाली है कि उसे करोड़ों की लॉटरी लगी है। आप ये मानकर चलिए कि आप कतई भाग्यशाली नहीं हैं, तभी जाकर के इस फ्रॉड की दुनिया में आप बच पाएंगे। अदरवाइज एक परसेंट भी लालच, जैसे कई बार होता है ना, आपका नंबर सेलेक्टेड कैंडिडेट्स में चुन लिया गया है, इस, इस लॉटरी के अंदर आपको इतना करोड़ रुपए कोई नहीं देता यार, आपकी नौकरी में आपको एक घंटे एक्स्ट्रा का पैसा नहीं मिलता, करोड़ों रुपया कौन दे देगा। लेकिन ये लालच मारता है, और इसी लालच का फायदा उठाया कोरोना काल में इनके एम्प्लॉय ने। एक एम्प्लॉय ने क्या किया, इस प्रकार के साथियों कॉल कर करके कई पायलटों को और जो विदेशी पायलट थे उन तक को लपेट लिया कि सर आप अपना डॉक्यूमेंट वगैरह भेजिए, मैं पैसे वैसे ट्रांसफर कर देता हूं। इस बीच में मैं ईपीएफओ के पास में आपकी जानकारी साझा कर दूं, और ईपीएफओ की जानकारी ये है कि ईपीएफओ देश के अंदर एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है, जिसकी स्थापना एक्ट के तहत उन्नीस सौ बावन में की गई थी। ये मिनिस्ट्री ऑफ लेबर और एम्प्लॉयमेंट के द्वारा रन किया जाता है, दुनिया का लार्जेस्ट सोशल सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, इतनी जानकारी आप इसके बारे में तथ्यात्मक रूप से जानकारी प्राप्त कर लीजिए। ठीक है, ये घटना शुरू हुई दो हज़ार उन्नीस में। लोगों ने साहब सुन सुन करके इनको पैसे भेजने शुरू कर दिए। अब क्या होता है कि ईपीएफओ के सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के सदस्य थे जिनका नाम था प्रभाकर बानसूरे। आप सोचें, सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज मतलब कि एक प्रकार से सबसे ऊपर का जो व्यक्ति है ना, उस व्यक्ति ने दिमाग लगाया कि यार इन सबको ढांपा जाए। जनरली होता क्या है कि ईपीएफओ का पैसा लोग रिटायरमेंट में पूछते हैं जब बेचारे बूढ़े हो लेते हैं, लेकिन यहां तो साहब ये नए नए नवयुवकों को पकड़ रहा था और इसने भाई साहब नियमों का उल्लंघन करके उनके पैसे उड़ाने शुरू कर दिए। जो जेट एयरवेज दो हज़ार उन्नीस में बंद हो गई, उनके लोगों का पैसा इसने निकालना शुरू किया। जानकर आश्चर्य होगा कि ये लगभग एक हजार करोड़ रुपए का घपला कर चुका है। उस पैसे को निकाल निकाल करके ऐसी जानकारी बाहर निकल कर आई है। ठीक है, जब ये जानकारी बाहर निकल कर आई, लोगों ने इसके बारे में लोगों से चर्चा करना शुरू किया, जेट एयरवेज के कर्मचारियों ने अपनी बातें रखना शुरू करी। केवल जेट एयरवेज ही नहीं, इसने और भी बहुत सारे लोगों के फर्जी अकाउंट बना बना करके पैसे निकालने शुरू कर दिए।
कई बार किसी और कंपनी को फेलियर कंपनी, अब जैसे मान लो कि कोई कंपनी है जिसके पास पहले तो एम्प्लॉय थे, अब वो फेल मार गई, तो उस फेल मार गई कंपनी को पैसे रिफंड कराने के लिए जाली कंपनी बना ली और उसके पैसे जाली कंपनी में ट्रांसफर करा दी। कह रहे हैं कोरोना काल में इसने हजार करोड़ के आसपास का चूना लगाया है। अब ये कितना सही कितना गलत है ये तो जांच करने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि इस घटना में सीबीआई जांच की मांग हो चुकी है। देखना होगा कि क्या हो गए परिणाम। फिलहाल के लिए मैंने ये अपडेट आपसे साझा किया, उम्मीद है कि आपको थोड़ी बहुत अवेयरनेस आई होगी। अभी अधूरी अवेयरनेस इसलिए मानकर चलिए इसे क्योंकि आगे की राह पता नहीं है, किसी को और क्लैरिटी ऑफ थॉट नहीं है। आप अब इस न्यूज़ के बारे में कुछ भी जानकारी मिलेंगी तो उन्हें समझ पाएंगे, देख पाएंगे, मैं ऐसा मानता हूं। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की तरफ। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिए, इतने हमारे साथ जुड़कर पढ़ना तो use my referral code Ankit ten. इस कंटेंट की पीडीएफ मेरे Telegram channel Ankit Awasthi sir, जिसके नाम से एक वेरीफाइड अकाउंट है टेलीग्राम पर, उस पर आपको कंटेंट मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट जानकारी यहां पर प्राप्त कर लीजिए। फिलहाल के लिए आप लोगों के लिए जो यूपीएससी और एसएससी कैटेगरी है, यहां पर जो 20% का अनलॉक 20 ऑफर चल रहा था, इसे 31 तारीख तक बढ़ा दिया गया है। 29 से लेकर 31 तक बढ़ाया गया है। यदि आप में से अगर अभी तक कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो इस सब्सक्रिप्शन को एक्सेस कर सकता है। सेम इसी तरह एसएससी कैटेगरी के अंदर भी इसका समय बढ़ाया गया है। आप यहाँ पर 30% तक का डिस्काउंट प्राप्त कर रहे हैं। 31 अगस्त तक आप इसे एक्सेस कर सकते हैं, यानी अनलॉक 20 का लाभ ले सकते हैं। मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके के सभी क्लासेस एक ही रेफरल कोड से अवेलेबल हो जाती हैं। इतना ही नहीं, आपको यहाँ पर बहुत ही नॉमिनल कीमत पर टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध कराई जा रही है, आप उसे भी एक्सेस कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें।